आज, लोग बात करेंगे सबसे एकसर्षाइज जो नी के लिए होता है इस खुटना को पूरी जिन्दगी बचाया जा सकता है कोई भी प्राइबलम नहीं होगी पूरी जिन्दगी इसको स्वास्त रखा जा सकता है काटिलेज थोड़ा बहुत घीज जाता है जिन लोगों में उन लोग यह रेगुलर एकसाइज प्रैक्टिस करें तो जिन्दगी भर उनको नी रिप्लेश्मेंट की जरुवत पड़ेगी और ना ही किसी भी तरह के ऑप्रेशन की जरुवत पड़ेगी हमेशा स्वास्त रहेंगे हमेशा सही रहेंगे कोई दिक्कत नहीं हो तो आज देखते हैं नी जॉइंट के लिए क्वाट्रिसेप्स मसल जो होता यह सबसे जुरुरी होता है क्वाट्रिसेप्स मसल को मजबूत करना मैं इसको मजबूत करना इसको मजबूत करने के लिए सबसे इक cozода को अदे realised इस ए और नन वेट वीरिंग एसराइज है इस मतलब इस पर घुटना पर किसी भी तरह का वेट नहीं दिया गया है एक दम फ्री है घुटना यहां बाहर है और पैर नीचे लटका हुआ है घुटना पर किसी भी तरह का जोर नहीं पढ़ना चाहिए तो आएए देखते हैं कि इसके किरेकार करते हैं सबसे पहले इस कई तो भी क्यूंकि जो गूसे करेंगे उस में फोरे जोडने पर जेक पर्सेंट का वी जोड़ने पर तब जाके शिबगा और सेफ्सका स्ट्रेंथनिंग सही रूप से हो पाएगा तो यह हो गया घुटना को सटा लेते हैं और आते हैं यहां नीचे पैर में जो दोनों हमारा अंगुठा होता है इसको क्या करते हैं दोनों सटा के और किसी भी स्ट्रीप गयरा से या फिर बाल को बंधने वाला रबर जो नीकेजी अलग-अलग एकेजी हाफ केजीए इस तरह का का सैंडवाएक बना सकते हैं और उसमें रसी से भाण सकते हैं पैर में चाहें घुटना जो है आपस में इसको यहां पर भी किसी रस्सी या रबर से बाण देंगे नहीं क्यां करते हैं इसे पेपर या टॉवेल लें के इस बीच में प्लेस कर देते हैं और यह पेशेंट को यह होना चाहिए यह दबा रहा है यह पेपर छूटे नहीं या फिर तॉलिया हो या फिर इसमें के बीच में जो भी हो वह रहा तब जाके होगा कि नी पे थोड़ा भी जोड़ क्यों नहीं पड़ेगा और को आप दिरे दिरे इसको उठाएंगे ग्राजुओल इटाएंगे दिरे-दिरे उठाके पांच सेकेंड तक होल्ड करते हैं फिर उसको नीचे ले जाएंगे फिर उठाएंगे यह देखने पूरा क्वाड्री सेप्स का स्रेंद्रिंग एक्सराइज होगा पूरा यह स्ट्रेचिंग भी होगा और श्रेंद्रिंग एक्सराइज दोनों होगा उठाओ यह द्यान रहे कि पेपर यह जो है बीच में दभा होना चाहिए दोनों घुटनाा अपस में लीए होता है आधनी इसको आंगे पॉलते हैं धीरे-धिरे करते हैं जैसे से 20 रिपीडिशन कर सकते हैं फिर दिन पर दिन बढ़ते जाते हैं यह हमेशा करेंगे जो रेगुलर इसको एक्सराइज नियमित रूप से इस एक्सराइज को करते रहेंगे उनका घुटना में कभी जिन्दगी भर कोई परिशानी नहीं आएगी नी रिप्लेस्मेंट की कभ घुटना खराब हुआ हो यह एक्सराइज करते रहेंगे तो सब ठीक रहें , कि अब अब क्या होता है कि यह नी-क्रेंशर मसल होता है अब हम देखेंगे नी-क्रीं करना जरूरी होता है जो कि हमारा पोस्टेरियर थाई मसल होता है यहां पर यह हैंस्ट्रिंग मसल होता है तो हैंस्ट्रिंग मसल का भी स्ट्रेंथिनिंग जरूरी होता है नी का प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए सही से काम करने के लिए तो अब हम देखेंगे इसका हैंस्ट्रिंग का का strengthening exercise Circus concentrate कराने के लिए पेशेंट को क्या करेंगा इसे अब aan निटां अब क्या करेंगे के फ्रasya का इसको ना को मोड़ने के लिए जहां तक ए के वहां तक मोड़ना होता है यह प्लेस कर देने से क्या होगा घुटना पर किसी तरह का जोड़ नहीं पड़ेगा और यह हैंस्ट्रिंग मसल टाइट होगा और वेट इसमें बंदा हुआ है तो हैंस्ट्रिंग मसल का स्ट्रेंथनिंग एक्सराइज भी होगा क्योंकि रेसिस्टेंस दिया हुआ है तो इस्ट्रेंथनिंग एक्सराइज हो रहा है फिर उसके बाद सिधा करना है धीरे धीरे नीचे के तरफ ले आना है फिर धीरे धीरे उपर के तरफ ले आना है कोई भी वीगरास एक्सराइज नहीं करना है कि यह यह इसे ही 15 से 20 एक टाइम में करेंगे दिन में दो तीन बार कर सकते हैं जैसे आपका सुविधा हो उसके हिसाफ से जितना करेंगे उतना यह मसल मजबूत होगा और हैंस्ट्रिंग मसल भी बहुत लोगों में टाइट हो जाता हैं हैंस्रिंग मसल्के टाइट होने गया होने के नहीं के डिलूज होना अरी सट्रेशींखं ऑस jain मे किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं होगी